सभी को नमस्ते जी। हमने पिछली वीडियो में ज़िक्र किया था कि हमारे जब मैं घर नहीं छोड़ा था, हम आर्य समाज में नहीं आए थे, हम ईश्वर को ठीक से नहीं जानते थे, तब हमारे ब्रह्मचर्य में विघ्न उत्पन्न हो जाता था तो उससे हम कैसे निकलते थे? ये हमने कहा था कि पिछली वीडियो में हम ज़िक्र करेंगे। देखो, ऋषि महिदास के ब्रह्मचर्य में विघ्न उत्पन्न हो जाता था, वसु ब्रह्मचारी के ब्रह्मचर्य में विघ्न उत्पन्न हो जाता था, उनके अलग अलग तरीके थे। तो ऐसी तरह जब मेरे जीवन में भी घटना घटी, ब्रह्मचारी के जीवन में बहुत बड़ा विघ्न उत्पन्न नहीं होता, जो भी होता है तो उससे मेरे जीवन में जो रहा तो वहाँ से जो बचने का होता था, मैं क्या करता था, मैं किसी भी अखाड़े में जाकर के ब्रह्मचर्य के ऊपर खूब बोलता था, खूब दहाड़ता था। और जब मैं किसी अखाड़े में, किसी ऐसे स्थान पर जाकर के ब्रह्मचर्य पर बोलता था तो अगलों का ब्रह्मचर्य दृढ़ हो या ना हो, पर मेरा ब्रह्मचर्य दृढ़ हो जाता था। मैं सोचता था, अरे मैं जब लोगों को इतना सिखा रहा हूँ तो मेरा जीवन तो बहुत विशेष होना चाहिए। मेरे जीवन में दोष आ गया तो मैं किसको क्या सिखाऊँगा? तो इन सब बातों को सोच करके मैं जो व्यक्ति ब्रह्मचर्य पर जितना अधिक लोगों को बताएगा, जितना अधिक उपदेश करेगा, उसका जीवन उतना ही विशेष होगा, उसका ब्रह्मचर्य उतना ही दृढ़ होगा। तो इसलिए आप भी प्रयास किया करें, आपके साथियों को, मित्रों को ब्रह्मचर्य के बारे में अधिक से अधिक बताएँ। जैसे आप ब्रह्मचर्य के बारे में बताएँगे तो आपका ब्रह्मचर्य मज़बूत होता जाएगा और आपको खुद के ऊपर गर्व महसूस होगा कि अरे भाई मैं ब्रह्मचारी हूँ। खुद के ऊपर तो आपको गर्व महसूस होगा ही होगा। यदि आपके अंदर कोई दोष आ गया तो आपका, आपको खुद के ऊपर आत्मग्लानि भी होगी, अरे मैं बातें तो ऐसी ऐसी करता हूँ और विचार मेरे अंदर ये आ गए। तो वो जो भय संकर लज्जा उत्पन्न होती है ना बुरे काम से, वो अच्छे व्यक्ति को तुरंत पीछे हटा देती है, वो पीछे हट जाता है। लेकिन जो जैसे जैसे आपका ब्रह्मचर्य मज़बूत होगा तो आप बहुत आगे बढ़ जाएँगे। और फिर जैसे जैसे मैं और आगे बढ़ा, जीवन में फिर कभी ब्रह्मचर्य में विघ्न उत्पन्न हुआ तो उनको हटाने के फिर तो और सरल उपाय आ गए, बहुत सरल उपाय आ गए, जिनको हम सामान्य प्रयोग कर लेते हैं। और ब्रह्मचर्य बहुत ऊँची चीज है, यदि आप ब्रह्मचर्य पालन कर रहे हैं तो बहुत बड़ी बात है, बहुत ऊँची बात है। अच्छे ब्रह्मचारी बनो, ऐसे ब्रह्मचारी बनो कि आपको अपने ऊपर गर्व हो कि हाँ, मतलब कोई आपके, मतलब कोई आपका हाथ ना पकड़ सके कि काहेगा ब्रह्मचारी, तू कैसा ब्रह्मचारी है, तुम छाती ठोक कर उसको कह सको, हाँ भाई मेरे अंदर ब्रह्मचर्य पालन बताओ तुझे कहाँ चूक लगती है। ऐसी दहाड़ आपके अंदर होनी चाहिए। हाँ, गलतियाँ सबसे होती, कोई बड़ी बात नहीं है। वेद का एक मंत्र आता है, उसमें तो ये आ कि हे प्रभु मेरे सारे दुर्गुण दुर्शन दुखों को दूर कर दीजिए। ईश्वर भी जानता था मनुष्य है वह गलतियाँ होंगी, लेकिन फिर ये अच्छे कर्म करके फिर इसका जीवन विशेष हो जाएगा। तो ऐसा आपका जीवन विशेष बने, हम ऐसी ईश्वर से कामना करते हैं। और चिंता करने की जरूरत नहीं भाई, बड़ी आले ब्रह्मचारी बनो, ना किसी से डरने की जरूरत, ना किसी से दबने की जरूरत है।
अपने संकल्प के साथ मज़बूत हो जाओ और कह दो भाई हमसे गलतियाँ हुई है, कोई बात नहीं, लेकिन अब हमारा जीवन बढ़िया है। दहाड़ मारो अपने ब्रह्मचर्य की। तो उम्मीद करते हैं ऐसे ब्रह्मचारी आप रहेंगे। हमारे साथ भी आप देख सकते हैं हमारे ये ब्रह्मचारी हैं।
नमस्ते जी।
ये हाँ ये शिवम जी हैं, संतोष जी हैं। संतोष जी आप थोड़ा सा इधर आ जाओ, कोई बात नहीं, शिवम जी के इधर से थोड़ा सा अच्छे से हो जाएँगे। हाँ हाँ ये हमारे ब्रह्मचारी संतोष जी हैं, मुकेश जी हैं, रमन जी हैं और पीछा जय जी हैं।
नमस्ते जी।
हाँ तो भाई आज हम गाड़ी में थे, इस समय आपने पता है वो आज अठारह तारीख है, तो तीन छः नौ बारह पंद्रह अठारह इक्कीस चौबीस सत्ताईस तीस इन दिनांकों में प्रयास करते हैं वीडियो डालें। तो धन्यवाद, नमस्ते जी।